तो अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं सम नंबर 22 इसमें बोला हुआ है कि reference to example number 13 complete the following table. तो अभी फिर से एक बार थोड़ा डिस्कस करना पड़ेगा। तो event of sum of dice, dice का टोटल टू हो थ्री हो, दो इवेंट मतलब दो डाइस का नंबर जो आएगा उनका टोटल कितना आ रहा है और उसकी प्रोबेबिलिटी ढूंढनी है। फर्स्ट क्वेश्चन में वो बोला गया है। तो आप बोलोगे चलो सर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखो आप वन वन, बाद में आप बोलोगे सर वन टू, मतलब ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं तो वो क्रॉस वाली बात है। तो अभी हमने करी थी, पहले आप बोलोगे वन वन का आएगा टू, वन थ्री का आएगा थ्री, वन फोर का फाइव, वन फाइव का फाइव, वन फोर का आएगा फाइव, वन फाइव का आएगा सिक्स, वन सिक्स का आएगा सेवन। तो आप बोलोगे सर इतनी लाइन पहले प्रॉपर ड्रॉ कर देते। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे लोगे आप ब्लू कलर और यहाँ लोगे आप टोटल करोगे तो हो जाएगा फोर। आप बोलोगे सर अभी चालू करो आगे फाइव की लाइन, तो फाइव में होंगे इतने फेवरेबल आउटकम। आप ये जो लाइन कर रहे हैं ना उसका टोटल करो दो डिजिट का तो कितना होगा, सबका फाइव ही होगा। ये टेक्निक हमने ऑलरेडी डिस्कस की थी। आप बोलोगे सर वन फाइव का लोगे आप, वन फाइव करोगे तो सभी जगह सिक्स ही आएगा। सेम वे आप बोलोगे सर यहाँ one six two five three four four three five two और सिक्स वन, सबका टोटल कितना आएगा, आप बोलोगे सर सेवन। अब आप बोलोगे सर अब कैसे करना है, तो यहाँ पे लिखना है आपको एट। चलो उसकी लाइन ड्रॉ करते हैं। तो आप बोलोगे sir two six three five four four five three six two. तो आप बोलोगे सर इससे आगे जाने दो, तो आप इसके आगे जाएंगे तो आप बोलोगे सर अभी है three six four five five four five five four six three. तो आप बोलोगे सर इसमें आएगा नाइन टोटल आप करोगे तो। सेम वे आप बोलोगे सर अभी आगे जाते हैं टेन के लिए six four five five six four, तो आप बोलोगे सर हो जाएगा टेन। सेम वे आगे चलते हैं तो आप बोलोगे सर अभी आएगा five six five six and six five, तो आप बोलोगे सर इलेवन। और लास्ट जो एक बचेगा वो होगा ट्वेल्व। तो आप बोलोगे सर अब करना क्या है, तो आप लंबा लंबा लिख भी सकते हो, लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन जो आएगा हमारे हिसाब से वन मार्क में आएगा। जो पेपर पैटर्न है वो उसके हिसाब से वन मार्क में है, तो लॉजिक क्लियर करना ज़रूरी है। छोटा सा भी ऐसे बड़ा क्वेश्चन तो पूरा आएगा नहीं, पूरी प्रोबेबिलिटी, तो आपको एक भी, भी पूछे तो आप इजीली आंसर कर पाओ, इसके लिए लॉजिक क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। इसको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लॉजिक क्लियर कर दो कि टू कैसे आएगा, थ्री कैसे आएगा, फोर कैसे आएगा और वो लाइन कैसे सर ने ड्रॉ की है।
जैसे ये खत्म होगा तो आप बोलोगे सर टू का चांस है प्रोबेबिलिटी आने के, तो ऐसा एक ही फेवरेबल आउटकम है। कितना है? एक ही फेवरेबल आउटकम, तो वन बाई थर्टी सिक्स उन्होंने लिख दिया हुआ है। उसके बाद आप बोलोगे सर थ्री के जो चांसेस है उसमें दो है फेवरेबल आउटकम, तो two divide by thirty six. Four जो है वो तीन बार आ रहा है, एक दो और तीन, तो आप बोलोगे sir three by thirty six. Five जो है वो वन टू थ्री फोर, तो आप बोलोगे sir four by thirty six. कोई बच्चा ऐसे याद ना रखे हाँ कि सर एक एक नंबर कम आ रहा है, ऐसे कोई लॉजिक नहीं है, वो आपको कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। इससे अच्छा है आप ये समझ के करो। सिक्स तो उसमें आने के one two three four five, तो आप बोलोगे sir five by thirty six. Seven जो हो, सेवन आप देखोगे तो वन से लेके आखिरी तक है, तो आप बोलोगे sir six by thirty six. Eight का उन्होंने ऑलरेडी करके दिया हुआ है क्योंकि हमने इलास्ट्रेशन नंबर थर्टीन में किया था इसलिए। नाइन आप देखोगे तो वन टू थ्री फोर, तो आप बोलोगे sir four by thirty six. इसके बाद टेन थ्री में आ रहा है तो थ्री में आ रहा है तो थ्री बाय थर्टी सिक्स। उसके बाद आप बोलोगे इलेवन सर टू में आ रहा है तो टू बाय थर्टी सिक्स, और वन बाय थर्टी सिक्स वो होगा ट्वेल्व का, क्योंकि ट्वेल्व का एक ही फेवरेबल आउटकम है। उसके बाद आप बोल सकते हो कि सर ये तो हमारा पूरा प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट हो गया। उसके बाद एक स्टूडेंट का आर्ग्यूमेंट है, वो सेकेंड नंबर का है। The student argue that there are eleven possible outcome two three four five six seven eight nine ten eleven and twelve. Therefore each of them probability one by eleven. Do you agree with the argument and justify your answer? तो आप बोलोगे सर इसमें आप देख ही रहे हो कि ये आर्ग्यूमेंट सही नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हो हर एक की प्रोबेबिलिटी डिफरेंस आ रही है, अलग-अलग आ रही है, डिफरेंट आ रही है। हर एक की प्रोबेबिलिटी टू से लेके ट्वेल्व तक की प्रोबेबिलिटी आप यहाँ पे देखो, जो मैं बोल रहा हूँ वो हर एक की प्रोबेबिलिटी क्या है कि अलग-अलग आ रही है। तो आपको खाली एक लाइन में आंसर लिखना है। No, we do not agree with the given argument because the event of a eleven sum are not equally likely. मतलब सब इक्वल नहीं आ रहे, वैसे कहने का मतलब है। तो अभी आप बोल सकते हो कि आपका सम नंबर ट्वेंटी टू खत्म हो गया। अभी हम आगे जाएंगे। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।